बिहार में रोजगार क्यों नहीं है रोजगार दो वजस दो वजस से नहीं है एक यहां की शिक्षा देवस्था अच्छी नहीं है और दूसरा रोजगार के लिए लोगों के पास पूंजी पैसा नहीं है वो शिक्षित बेरोजगार नहीं है डिगरी धारत बेरोजगार है उ दर्भंगा में अभी जनसुराज पद्यात्रा पहुंचा है यह यात्रा के सुप्रीमों जो प्रसांद की सोड है इस दोरान हमेशा ही संबादाता समेलन बुलाते हैं और संबादाताओं का सवालों का जबाब देते हैं इस दोरान जब उन्हें से पूछा गया कि रोजगार पे आपकी क्या सोच है बिहार में रोजगार पनप रहा है या नहीं इसको ले करके उन्होंने अपनी बातों को असपस्ट ढंग से रखते हुए सरकार के पॉलिसीज पर सवाल या निसान लगाते हुए का है कि बिहार में रोजगार फिसड़ी है इसके दो कारण है पहला सि इसक्षा को लेकर कि उन्होंने कहा कि कॉलेजेस में डिगरी की पर्था है बच्चे युबा युबतिया डिगरी लेकरके रोड पर भटक रहे हैं उन्हें रोजगार नहीं मिल रहा है और दूसरा जो लोग रोजगार करना भी चाहते हैं तो उन्हें पुंजी का आभाब ह बिहार में पुन्जी का अभाव है अगर सरकार ये कहकर अपना पल्ला धार रही है कि हम रोजगार परपा रहे हैं सरकारी नौकरी दे करके तो उन्होंने आकडा भी दिया है और संबादाता सम्मेलन में उन्होंने रोजगार पर बिहार कितना सफल हुआ है और इन दोनों कार को पर प्रसांद की सोर किस तरीके से अपनी बातों को रखने हैं देखिए इस वीडियो में बिहार में लोगों को ऐसा लगता है कि सरकारी नोकरी के जरिए रोज़्यार मिल सकता है तो आपको एक आकड़ा बता देता हूं एक दसमलों 5-7 प्रतिसत लोग ही बिहार के सरकारी नोकरी में हैं शपरासी से लेकर मुख्य सची उतनगर सबकी संख्याव जोड़ दीजिए गा तो कुल जमा-1.5 प्रतिसत को संख्यारी कि बिहार में रोज़गार क्यों नहीं हैं निश्चित तो और पर शिक्षा ब्यवस्था अच्छी नहीं है और दूसरा रोजगार के लिए लोगों के पास पूंजी पैसा नहीं है जब तक इन दो बिंदूओं को नहीं सुधारा जाएगा बिहार की शिक्षा ब्यवस्था को बेहतर बनाना और लोगों के हाथ में रोजी रोजगार के लिए जन्द सुराज का विजन है कि यहां पर स्वारोजगार कैसे आएगा, फलायन कैसे रुखेगा, शिक्षा की जो इस्थिती है वो लोगों को पता है, यहां पर स्कूल से खिचडी बट रही है, कॉलेज से डिगरी बट रहा है, पढ़ाई दोनों में कहीं नहीं हो रहा है, तो दूसरी बड़ी समस्या है कि आखिर यह बेरोजगारी खतम होगी कैसे, बेरोजगारी यहां खतम होगी, लोगों को पूंजी मोहिया कराकर, विहार में जो बिहार से पलायन है, वो सिर्फ स्रम का पलायन नहीं है, बुद्धी का पलायन नहीं है, एक बहुत बड़ा पलायन यहां से पूजी का पलायन है जिसकी चर्चा यहां लोग करते नहीं जिनकी समझ ज़्यादा है नहीं लोगों को तो देखा आप लोगों ने जिस तरीके से प्रसांत किसोर की जो पधियात्रा है वो अभी दर्भंगा पहुँची है इस दौरान इस पधियात्रा में वो लगातार प्रेस कंफरेंस बुलाते हैं और प्रेस कंफरेंस बुलाने के बाद सवालों का जबाब देते हुए हैं लोग घूम रहे हैं पुझी का अभाब है पुझी अगर सरकार निवेश कर देती है तो हम साबित हो सकते हैं कि बिहार में रोजगार सबल हुआ है सिक्षा को ले करके खिचरी परनाली और डिगडी परनाली पर भी अपनी बातों को अस्पस्ट धंग से रखते हुए सबनी से सानुझा की रिपोर्ट